Hello friends, welcome to my channel The Easy Gate. I am Rahul Gupta. If you are new to my channel, please subscribe, share and like video. Don't forget to press the bell icon to get the latest update and provide your valuable comments.
Hello everyone, welcome to the easy gate. तो हमने एनालॉग की सीरीज स्टार्ट कर ली थी, एनालॉग की सीरीज चल रही थी, उसमें हमने बारह लेक्चर पढ़ लिए थे। और पिछले लेक्चर में मैंने एक असाइनमेंट दिया था जिसमें एक क्वेश्चन दिया था जो आपको शायद स्क्रीन पे दिख रहा होगा। इस क्वेश्चन में हमें एवरेज वैल्यू निकालनी थी बी ए बी की। तो बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट था, उन्होंने मुझे व्हाट्सअप भी किया, मैसेज किया कि सर जो KVL लगा रहे हैं AC source में, KVL लगाने में प्रॉब्लम आ रही है, प्लस माइनस की गलती हो रही है। तो मैंने सोचा चलो इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं एक वीडियो में, और यहाँ से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि जब भी आपका AC source लगा हो, डायोड लगे हों, तो हमें KVL कैसे लगाना है, कैसे प्लस लेना है, कहाँ पे माइनस लेना है। अगर एक भी प्लस माइनस की गलती होगी तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। देख लेते हैं क्वेश्चन है क्या। In the circuits on assume that the diode D1 and D2 are ideal, the average value of voltage BAB in volts across terminal A and B. जिन्होंने पिछला लेक्चर किया होगा उन्होंने पता होगा कि ये मैंने असाइनमेंट के लिए दिया था और कुछ बच्चों ने कमेंट में आंसर भी दिए थे। आंसर तो सही है, बट उन्होंने ये भी बोला कि कुछ KVL में प्रॉब्लम है। मैंने चलो इसको एक वीडियो बना लेते हैं, यहाँ से कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। देखते हैं, यहाँ पे हमें बी आई दिया है six pi sine omega T. अब मैं क्या करता हूँ, जो six pi sine omega T है उसको मैं बी आई लिख देता हूँ, और बी आई बेसिकली अगर मैं बी आई को ड्रॉ करूँ तो बी आई ऐसे ड्रॉ होगा कुछ, एक साइनसोइडल सिग्नल, एक this is B I, this is positive half cycle, this is negative half cycle. हमें सब इसकी बात करनी है ओमेगा टी, और इसी को हम लिख देते हैं alpha. This is zero, this is pi and this is two pi, and ये वैल्यू दी है हमें सिक्स पाई, और ये वैल्यू होगी माइनस का सिक्स पाई, माइनस का सिक्स पाई। अब हमें ध्यान ये देना है कि जब हमें डायोड का स्टेट देखना है, सबसे पहले तो हमें डायोड का स्टेट देखने पड़ेंगे कि कब कौन सा डायोड ऑन है, कब कौन सा डायोड ऑफ है। तो ऐसा देखने के लिए अपने पास वही मेथड थी कि जितने भी डायोड लगे हों उसको हम ओपन कर देते हैं। ओपन करने के बाद हमें स्टेट पता लग जाएगा, ओपन सर्किट निकालने के बाद कि वो कब ऑन होगा कब ऑफ होगा। सबसे पहले हम यही देख लेते हैं डी वन और डी टू में से कब ऑन होगा कब ऑफ होगा। इसके बाद मैं आपको डायरेक्ट बोल दूंगा कि आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट कर सकते हो। देखेंगे ज़रा एक बार, मैं इस मेथड को पूरा अप्लाई करता हूँ पहले। This is V I.
इसको भी मैंने ओपन कर दिया और इसको नाम दे दिया मैंने plus minus B O C one, this is ten kilo ohm, this is also ten kilo ohm, और इसको भी मैंने ओपन कर दिया और इसको नाम दे दिया मैंने minus plus B O C two, और ये रहा ट्वेंटी किलो ओम, ये है टेन किलो ओम। अब देखेंगे जब मैंने इसको ओपन कर दिया दोनों डायोड को तो शायद इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं होगी। इसका मतलब किसी भी रजिस्टर में कोई भी वोल्टेज ड्रॉप नहीं होगा। जब कोई भी वोल्टेज ड्रॉप नहीं होगा तो सिंपल मैं किसी भी एक लूप को लेकर B O C one and B O C two निकाल सकता हूँ। जैसे अगर मुझे बी ओ सी वन निकालना है तो मैं इस वाले लूप में ले लेता हूँ, और जब मुझे बी ओ सी टू निकालना है तो मैं इस वाले लूप में ले लूँगा, ये, ये क्लोज पाथ ले लूँगा, और यहाँ से क्या निकाल लूँगा B O C one and B O C two in terms of input B I. देखें क्या निकलेगा। अब आते हैं, अब क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि सर KVL कैसे लगाएं। तो KVL जब भी आपको एसी दिया जाए, अब एसी में पोलारिटी दी, आपको पोलारिटी देनी गई है कि कहाँ प्लस है कहाँ माइनस है, तो आपको करना क्या है, आपको हमेशा KVL लगाते समय, जब हम KVL लगा रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे, जब हम KVL लगा रहे हैं हमेशा ऊपर प्लस लेंगे और नीचे माइनस लेंगे, ऐसे ऊपर प्लस नीचे माइनस, और हम लिखेंगे सिर्फ बी आई। अगर आप नीचे प्लस लोगे और ऊपर माइनस लोगे तो आप लिखोगे minus B I, but B I की वैल्यू वही होगी six pi sine omega T. ये चीज़ ध्यान रखना। तो मैं सबसे पहले B O C one and B O C two निकालता हूँ, तो क्या आएगा minus B I plus B O C one equal to zero, तो B O C one equal to आएगा बी आई के बराबर। बी ओ सी टू निकालते हैं तो क्या आएगा minus B I minus B O C two equal to zero, तो यहाँ से बी ओ सी टू आएगा इक्वल टू माइनस का बी आई। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। बी ओ सी वन आ गया और बी ओ सी टू आ गया। अब हमें डायोड का, अब हमें डायोड की कंडीशन पता लग गई कि डी वन और डी टू कब ऑन होगा। तो केस यहाँ पे देख लेते हैं, for D one to be on, कब ऑन होगा डी वन, कब ऑन होगा, जब B O C one greater than zero होगा, क्योंकि इसने बोल दिया डायोड आइडियल है। अगर डायोड आइडियल है तो सिंपली ग्रेटर देन जीरो के लिए हो जाएगा। तो यहाँ से क्या कंडीशन आएगी, बी ओ सी वन की वैल्यू है B I should be greater than zero. इसका मतलब डायोड डी वन ऑन कब होगा, जब B I greater than zero होगा। अगर डी टू के लिए बात करें, for D two to be on, तो क्या होना चाहिए, B O C two should be greater than zero. B O C two की वैल्यू कितनी है, minus B I greater than zero, that mean B I should be less than zero. तो अपने पास दोनों कंडीशन आ गई कि डी वन ऑन कब होगा, जब B I greater than zero होगा, और डी टू ऑन कब होगा, जब बी आई लेस देन जीरो होगा। इस वेव फॉर्म को देखो, बी आई पॉजिटिव कब है, बी आई पॉजिटिव है जब अल्फा की वैल्यू जीरो से लेकर पाई के बीच में है, ये वाला।
और बी आई नेगेटिव कब है? जब अल्फा की वैल्यू पाई से लेकर टू पाई के बीच में, इस, इस बीच में। इसका मतलब मैं अब डायरेक्टली ये बोल सकता हूँ कि जब अल्फा की वैल्यू या फिर ओमेगा टी की वैल्यू जीरो से लेकर पाई के बीच में होगी तब इनपुट पॉजिटिव होगा और डी वन फॉरवर्ड बायस में होगा, डी टू रिवर्स बायस में होगा। और दूसरे केस में हम बोलेंगे कि जब अल्फा की वैल्यू पाई से लेकर टू पाई के बीच में होगी या फिर ओमेगा टी की वैल्यू पाई से लेकर टू पाई के बीच में होगी तो डी टू ऑन हो जाएगा और डी वन ऑफ हो जाएगा। तो हम यही करने वाले हैं case one, case one, case one लेते हैं। जब ओमेगा टी की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेकर पाई के बीच में, तब बी आई कैसा है, ग्रेटर देन जीरो है। और जब B I greater than zero है तो डी वन ऑन हो जाएगा एंड डी टू ऑफ हो जाएगा। सर्किट कैसा बनेगा देखेंगे ज़रा। हमें बी आई ही लिखना है, माइनस बी आई तो भूल जाओ। डी वन ऑन है तो इसको शॉर्ट कर दिया, डी टू ऑफ है तो इसको ओपन कर दिया, ये, ये और ये। सर्किट शायद ऐसा ही बनेगा। This is ten kilo ohm, this is twenty kilo ohm and this is also ten kilo ohm. अब आते हैं बी ए बी पर। बी ए बी की पोलारिटी उसने ऑलरेडी दे दी है कि ये वाला पॉइंट ए है, ये वाला पॉइंट बी है और यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है। तो हमें इसके बारे में तो सोचना ही नहीं है कि इसकी पोलारिटी कैसी होगी। जब भी कभी वो वोल्टेज पूछेगा वो पोलारिटी जरूर दे देगा, बिना पोलारिटी के वोल्टेज अधूरा है। अगर पोलारिटी नहीं देगा तब आप वोल्टेज नहीं निकाल सकते हो, वोल्टेज ड्रॉप नहीं निकाल सकते हो, फिर आप प्लस भी बोल सकते हो माइनस भी बोल सकते हो, दोनों आंसर हो सकते हैं। तो जब भी अगर वो वोल्टेज पूछेगा या फिर कहीं पर आपका वोल्टेज ड्रॉप पूछेगा तो पोलारिटी जरूर देगा। इसने दे दिया है यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो हमें इसी पोलारिटी को लेकर ही बी ए बी निकालना है। देख लेते हैं, अगर मैं इस सर्किट को और थोड़ा सिंप्लीफाई करूं तो देखो ये सर्किट कैसा बनेगा। ये बी आई है, this is twenty kilo ohm, this is ten kilo ohm and this is also ten kilo ohm. अब B A B, A point कहाँ पर है? ए पॉइंट यहाँ पर है और बी पॉइंट यहाँ पर है, सॉरी ए पॉइंट यहाँ पर है एंड बी पॉइंट नीचे है। बी पॉइंट नीचे, इसका मतलब यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है। आप ये देखो यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है। अब आपको निकालना है बी ए बी, तो आप क्या आप डायरेक्टली वोल्टेज डिवाइडर रूल से निकाल सकते हो। बी ए बी कितना हो जाएगा, बी ए बी इक्वल टू हो जाएगा ten divide by ten plus twenty into B I, that means B I by three volt.
B I by three volt. अब दूसरा केस है, इसी केस में जो जो मैं दूसरा केस ले रहा हूँ, इस केस में बड़ी प्रॉब्लम आएगी। दूसरा केस क्या है, केस टू, कि जब ओमेगा टी की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, पाई से लेके टू पाई के बीच में है, तब बी आई कैसा है, लेस देन जीरो है। तो हमें इतना तो पता लग गया कि डी वन ऑफ है और डी टू ऑन है, डी टू ऑन है। अब यहाँ पे सुनेंगे सर्किट कैसा बनेगा। पहले मैं सर्किट बना लेता हूँ। ये बी आई है, ये ऑफ है तो ऑफ कर दिया। This is ten kilo ohm, तो इस यहाँ पे मैंने टेन किलो ओम कर दिया। This is also ten kilo ohm, इसको ही मैंने टेन किलो ओम लिख दिया। ये ऑन है तो इसको मैंने ऑन कर दिया। This is twenty kilo ohm, ये मैंने ट्वेंटी किलो ओम लगा दिया। बी ए भी सेम है, ये रहा ए पॉइंट, ये रहा बी पॉइंट, यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है। इस सर्किट में फिर से थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूँ। ये बी आई है, ये टेन किलो ओम, ये टेन किलो ओम, ये ट्वेंटी किलो ओम, ये टेन किलो ओम, ये टेन किलो ओम। अब बी ए भी ध्यान दो जरा कहाँ है, ये रहा ए पॉइंट, ये रहा बी पॉइंट। आई होप आप लोग देख पा रहे होंगे, आप लोग थोड़ा ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि कहाँ पे ए पॉइंट है, कहाँ पे बी पॉइंट है, कहाँ पे प्लस है, कहाँ पे माइनस है। अब हमें लगाना है इसमें KVL. हमने देखो पिछले केस में KVL कैसे लगाए थे, हमने पिछले केस में भी KVL ऐसे ही लगाए थे, यहाँ प्लस यहाँ माइनस, तभी तो हम बोल पाए थे B A B equal to B I by three. अभी भी हमें क्या लगाना है, अभी भी जब हम KVL लगाएंगे तो यहाँ प्लस यहाँ माइनस। मैं मैं यहाँ पे दोनों केस लेके चलता हूँ कि ऊपर प्लस नीचे माइनस लगाओगे तब आप बी ए बी बी ए बी कितना लिखोगे, तब आप B A B equal to लिखोगे, ध्यान से देखते जाएंगे, माइनस का आएगा B I divide by two, minus का B I divide by two. और दूसरा केस क्या हो सकता है, मैं दूसरे पेन से लेता हूँ कि अगर मैंने यहाँ पे माइनस लिया यहाँ पे प्लस लिया, तब आप यहाँ पे क्या लिखोगे, तब आप यहाँ पे लिखोगे माइनस बी आई। मैंने इसी सर्किट पे कर दिया, चलो मैं दूसरा सर्किट बना लेता हूँ, थोड़ा और कंफ्यूजन दूर होगा। ये बी आई, ये टेन किलो ओम, ये भी ten kilo ohm, this is twenty kilo ohm, this is ten kilo ohm, this ten kilo ohm. अब आप अगर पोलारिटी ऐसी लेते हो, यहाँ प्लस यहाँ माइनस, तो फिर आप लिखोगे माइनस बी आई।
माइनस बी आई। और बी आई को ध्यान रखना है, बी आई तो वही है six pi sine omega t, B I एक साइनसोइडल सिग्नल है six pi sine omega t. तो अगर आप नीचे प्लस ऊपर माइनस लेते हो तब आप लिखोगे माइनस बी आई, अगर आप ऊपर प्लस नीचे माइनस लेते हो तो लिखोगे बी आई। तो यहाँ पे कंफ्यूजन दूर करने के लिए सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट लेके चलो, सिर्फ एक ही साइन कन्वेंशन लेके चलो कि जब भी हमें AC source में KVL लगाना है तो ऊपर प्लस लेना है, नीचे माइनस लेना है और लिखना है बी आई सिंपल। और यहाँ से बी ए बी की वैल्यू जो आई थी वो आई थी minus B I by two. अगर आप यहाँ से भी लिखोगे बी ए बी की value, this is A point, this is B point and this is plus, this is minus. अभी भी अगर आप लिखोगे इसमें KVL तब भी आपका आंसर यही आएगा, minus B I by two. आप लगा के देखो तो बी ए की, बी ए बी की वैल्यू अभी भी कितनी आएगी, माइनस का बी आई बाई टू। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पे गलती होने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट समझ लिया KVL का तो आपके एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। अभी किल्पर के क्वेश्चन आएंगे और बहुत अच्छे लेवल पे क्वेश्चन आते हैं, उसमें तो यही कॉन्सेप्ट लगेगा KVL का, तो आपको KVL का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो अपने पास जो बी ए बी की डेफिनेशन आ गई वो कुछ ऐसी आई, B A B equal to B I by three I था और बी आई की वैल्यू हमने मान ली है six pi sine omega t by three, that means two pi sine omega t. कब? जब ओमेगा टी की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेके पाई के बीच में है। एंड माइनस का बी आई बाई टू और बी आई की वैल्यू फिर से रख दो six pi sine omega t divide by three equal to minus का two, this is two not three, this is two, you will get minus three pi sine omega t. कब? When omega t in between pi to two pi. अब आपको इसकी एवरेज वैल्यू निकाली तो एवरेज वैल्यू का फॉर्मूला आपको पता है, एवरेज वैल्यू होती है वन अपॉइंट टू पाई, मतलब उसका time period divide integration zero two pi B B A B, this is B A B and d omega t या फिर डी अल्फा, उसके एंगल के रिस्पेक्ट में करना होता है, उसके टाइम एक्सिस के रिस्पेक्ट में। टाइम एक्सिस है क्या, ओमेगा टी है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा वन अपॉइंट टू पाई, इसको अलग अलग कर देते हैं, जब जीरो से लेके पाई के बीच में तब इसकी वैल्यू कितनी है two pi sine omega t d omega t plus जब पाई से लेके टू पाई के बीच में तब इसकी वैल्यू है minus three pi sine omega t d omega t. So one over two pi integration zero to pi, sorry two pi बाहर ले लो और साइन ओमेगा टी का हो जाएगा minus cos omega t from zero to pi, minus three pi बाहर हो जाएगा और इसका हो जाएगा minus cos omega t from pi to two pi. ये तो सिंपल इंटीग्रेशन है, ये तो आपकी मैथ है, आप कर सकते हो सिंपल इंटीग्रेशन। तो कितना आएगा देखो, वन ओवर टू पाई, ये टू पाई, ये माइनस बाहर हो जाएगा, कॉस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन, कॉस जीरो की वैल्यू भी होती है वन, माइनस माइनस हो जाएगा plus three pi, cos two pi होता है one, cos two pi, cos pi होता है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये वन होगा। ये तो सिंपल इंटीग्रेशन है, आप लोग कर पाएंगे, बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो वन अपॉन टू पाई ऊपर आएगा, ये बन जाएगा फोर पाई, ये बन जाएगा six pi, answer is five volt. तो अगर आपको ये KVL लगाना आ गया, एक बार अगर आपने KVL लगा लिया, प्लस माइनस की गलती नहीं की, तो आंसर हमेशा सही आएगा। आंसर है आपका फाइव वोल्ट। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको KVL लगाना कैसे है। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ इस क्वेश्चन को ताकि आपके कंफ्यूजन दूर हो जाए कि जब बी आई की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो थी, सबसे पहले तो हमने कंडीशन निकाल ली। अब क्या हम डायरेक्टली ये नहीं बोल सकते हैं, देख के ही बोल सकते हैं, क्योंकि जो अपना डी वन है उसकी पोलैरिटी देखो, पी ऊपर है और एन नीचे है, और जो डी टू है उसमें एन ऊपर है और पी नीचे है। तो हम डायरेक्टली ऐसा बोल सकते हैं ना कि बी आई की पॉजिटिव साइकिल के लिए डी वन ऑन होगा, डी टू ऑफ हो जाएगा, और बी आई की नेगेटिव साइकिल के लिए डी टू ऑन हो जाएगा, डी वन ऑफ हो जाएगा। तो हमें सबसे पहले तो स्टेट जाननी है। ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हमें स्टेट जाननी होती है डायोड की कि कौन सा डायोड ऑन है, कौन सा डायोड ऑफ है। फिर दूसरी प्रॉब्लम होती है KVL की। जब हमें KVL लगाना है तो KVL लगाते समय हमें ध्यान ही नहीं देना है कि कहाँ प्लस कहाँ माइनस। हमेशा KVL लगाते समय ऊपर प्लस लो नीचे माइनस लो, क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। तो आप मेरे कॉन्सेप्ट से चलो, आप मेरा ही कन्वेंशन लेके चलो, आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। And if you really like my video, please like, share and subscribe to my channel. Thank you.